ड्रेस में, आज भी हम सेम ड्रेस में, कल भी हम सेम ड्रेस में रहने वाले हैं।
चलते करो।
ये हमारा सेम कोड वर्ड है एक तरीके का।
कॉम्बिनेशन लगा रही थे।
हम कहीं भी जाते आते हैं ना, सामाजिक प्रोग्राम हो या पर्सनल कोई प्रोग्राम हो, दोनों भाई जहाँ जाएंगे तो सेम ड्रेस कोड होता है।
हाँ तो दोस्तों
हेलीपैड बनाया गया है क्योंकि हेलीकॉप्टर भी उतरेगा तो हेलीपैड है, क्योंकि पुष्प वर्षा की जाएगी शहीदों के ऊपर, तो इसलिए। और हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। Welcome to my new blog. तो दोस्तों आज हम आए हैं सिकंदरा वीर शहीद स्थल पर। तो कल है शहीद दिवस, तो शहीद दिवस की पूर्व संध्या पे आज जो कार्यक्रम है वो दिखाने वाले हैं हम आपको। तो अभी आप देख सकते हैं वीर गुर्जर शहीद स्थल बांसड़ा सिकंदरा आ चुके हैं हम, और ये आपको दिखाते हैं सभी जो भी प्रोग्राम है यहाँ पे। तो दोस्तों अभी हम लेते हैं शहीद स्थल के अंदर एंट्री, और ये देखिए वीर शहीद स्थल बांसड़ा सिकंदरा। तो आप सामने जैसे ही एंट्री लेंगे तो आपको शहीदों की मूर्ति दिखेगी। राम राम साहब। हाँ साहब। तो ये जैसे ही आप एंट्री लेंगे गेट से, तो 24 शहीद हुए थे सिकंदरा में, टोटल मिला के ऑल ओवर राजस्थान में 76 वीर गुर्जर शहीद हुए थे। तो ये है उनकी मूर्तियाँ जो कि अगस्त के महीने में अरुण नागर जी के द्वारा लगवाई गई थी, ओम मावी के द्वारा और अरुण नागर जी के द्वारा। तो ये है सभी की मूर्तियाँ। और कल शहीद दिवस मनाया जाएगा 24 मई को, और आज है 23 मई। तो ये सभी अभी तैयारियाँ हो रही है। तो आज शहीद दिवस के पूर्व संध्या पर जो भी आज प्रोग्राम है वो अभी होना बाकी है। पूरी रात भजन संध्या चलेगी। तो इस तरीके से सभी शहीदों की एक सर्कल में मूर्तियाँ लगी हुई है, ये देखिए। और पूरा ब्लॉग जब ये मूर्ति अनावरण हुआ था वो पूरा ब्लॉग हमने डाला हुआ है हमारे चैनल पर, विजिट करके आप देख सकते हैं। और लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा, तो आप लिंक से भी जाकर देख सकते हैं। और ये है ज्योति जो कि हमेशा जलती है। ये ज्योति तभी लगाई थी जब अगस्त के महीने में ये मूर्तियों का अनावरण करवाया था, तभी उसी दिन ये ज्योति भी रखी गई थी। तो तब से अभी तक मतलब ये कंटिन्यू 24 घंटे ये ज्योति जलती रहती है। इसके अंदर घी का दिया जलता है ये। और ये है भगवान शिव।
अभी आपको दिखाते हैं जो कि शिवपाल गुर्जर ने शहीदों के नाम लिखवाए थे पत्थर पे, तो ये है सबसे पहले ये ही लिखवाए गए थे। और अब तो बहुत कुछ हो गया है शहीद स्थल पे बदलाव, और आगे धीरे धीरे सबका सहयोग रहेगा तो आगे बहुत कुछ इसमें बदलाव देखने को मिलेगा। ये देखिए, ये है सभी शहीदों के नाम जो पूरे शहीद हुए थे हमारे गुर्जर आरक्षण में। तो अभी पांडाल की व्यवस्था मतलब तैयारियां हो चुकी है। ये देखिए टेंट वगैरह लग रहे हैं। कल शहीद मेला है, गुर्जर वीर शहीद दिवस मनाया जा रहा है, उसकी तैयारियां अंतिम रूप पे है, ये देख सकते हैं। और अभी क्या है, बारिश आके ही रुकी है तो इसलिए थोड़ा काम में डिले हो गया था, आंधी आ गई थी और बारिश आ गई थी इसलिए। तो ये देखिए पूरा कैसे तहस नहस हो गया। यहाँ जो व्यवस्था थी वो आंधी के कारण तहस नहस हो गई। अभी बारिश और आंधी रुकी ही है, अभी चलते हैं आपको दिखाते हैं आगे हेलीपैड वगैरह जो भी है वो उनके लिए एक मैट वगैरह डाल के प्रॉपर रास्ता बनाया है। अभी चलते हैं हम जहाँ पे सभा होगी। कल मेले का आयोजन रखा गया है, मतलब वीर गुर्जर शहीद दिवस मेला इसे नाम दिया गया है, क्योंकि हर साल मनाते हैं वैसे शहीद दिवस, पर इस साल सब अलग है, डिफरेंट है। तो आप भी हमारा ब्लॉग देख रहे हैं तो कल आइए और यहाँ पे इस शहीद दिवस की शोभा बढ़ाइए। तो ये है पंडाल, इसमें टेंट वगैरह लगेगा और अंतिम रूप में है अभी, केवल इसको ऊपर से चांदनी बांधना बाकी है। स्टेज काफ़ी बड़ा है और आगे की तरफ उस तरफ हेलीपैड बनाया गया है, क्योंकि हेलीकॉप्टर भी उतरेगा तो हेलीपैड है, क्योंकि पुष्प वर्षा की जाएगी शहीदों के ऊपर, तो इसलिए। और ये है पूरा स्टेज, ये देखिए काफ़ी बड़ा स्टेज है, क्योंकि बहुत बड़ा आयोजन रखा गया है इस बार और अलग अलग राज्यों से लोग आने की संभावना है, क्योंकि लगभग 13 राज्यों से विचारा जा रहा है कि लगभग 13 राज्यों से लोग आएंगे। ये है अभी अंतिम रूप दे रहे हैं इसको, स्टेज को। और हम पूरा ब्लॉग कल भी दिखाएंगे, आप हमारे साथ कंटिन्यू जुड़े रहना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अभी चलते हैं हम वापस शहीद स्थल पे।
तो मैं और दीपेश भाई अभी दोनों सेम सेम हो रहे होंगे, आप देख रहे होंगे। पिछले शहीद दिवस पे भी आए थे तब भी हम सेम ड्रेस में, आज भी हम सेम ड्रेस में, कल भी हम सेम ड्रेस में रहने वाले हैं।
चल देखो करो तो
ये हमारा सेम कोड वर्ड है एक तरीके का।
हम तो उनका लगा रही थे।
हम कहीं भी जाते आते हैं ना, सामाजिक प्रोग्राम हो या पर्सनल कोई प्रोग्राम हो, दोनों भाई जहाँ जाएंगे तो सेम ड्रेस कोड होता है।
हाँ तो दोस्तों आप हमारी इस ड्रेस कोड पे भी थोड़ा कमेंट कर दीजिए कैसे लग रही है।
क्योंकि काफ़ी सोच के सेलेक्ट करते हैं क्या पहनना है क्या करना है, और फिर दोनों को छुट्टी भी लेनी होती है इस दिन। पहले प्लान करना होता है कि यार उस दिन अपना फंक्शन है, उस दिन क्या है, तो फिर छुट्टी अरेंज करनी होती है, फिर ड्रेस सेलेक्ट करनी होती है, और उसके बाद में फिर हम प्रोग्राम में पहुंचते हैं।
बिल्कुल गाइस,
तो अभी आ गए हम 23 तारीख को आज पूर्व संध्या पर।
तो अभी आप देख लिया आपने, लेखराज ने आपको बता दिया होगा सारा कुछ अभी यहाँ पे जो प्रोग्राम हो रहा है उसके बारे में। तो कल पूरा ये पांडाल आप देख रहे हो अभी बिल्कुल खाली पड़ा है, तो यहाँ पे पैर रखने को भी जगह नहीं बचेगी, इतना विशाल प्रोग्राम होगा। लगभग 13 राज्यों से इन्विटेशन दिया गया है, तो सभी यहाँ पे पूरा प्रोग्राम होगा। और पीछे जस्ट आप वहाँ पे देख रहे हो जस्ट
यहाँ ही वो पीछे बैकग्राउंड में आपको दिख रहा होगा एक पेट्रोल पंप, वहाँ पे हेलीपैड बनाया है,
यहाँ पे उधर उधर इस साइड में,
वहाँ पे हेलीपैड है, तो वहाँ हेलीकॉप्टर उतरेगा, वहाँ से फिर पुष्प वर्षा की जाएगी शहीदों की मूर्तियों के ऊपर, पूरे पंडाल के ऊपर, और स्टेज वगैरह सब कुछ बता दिया है।
और स्टेज बता दिया, स्टेज भी
आप कल के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो आज ही अभी, कल आपको पूरा लाइव दिखाया जाएगा, डेमो पूरा फुल फनापन। शहीद मेला है एक तरीके का, शहीद दिवस, वीर गुर्जर शहीद दिवस को इस बार वीर गुर्जर शहीद दिवस मेला नाम दिया गया है। तो मेला ही जुड़ने वाला है कल समाज का।
गुज्जर मेला लगेगा,
कल वो जो मेला फिल्म है ना वो रिपीट होने वाली है,
गुज्जर आएगा <laughs> गुज्जर फिर से आएगा।
ये है। तो दोस्तों I hope आपको ये पसंद आया होगा। और ये देखिए कितना प्यारा व्यू आ रहा है, देखो पीछे, मज़ा आ गया भाई। अब हम दोनों भाई पूरी संध्या का मज़ा लेंगे आज, और फिर कल आपको नेक्स्ट अपडेट के साथ दिखाएंगे। अभी चलते हैं हम शहीद स्थल की तरफ, यहाँ से पांडाल से बाहर निकलते हैं और फिर आपको और जो भी प्रोग्राम है आगे दिखाते हैं आपको। कंटिन्यू बने रहना ब्लॉग में। अब लोग आना शुरू हो गए हैं क्योंकि शाम का वक्त हो गया है, 7:30 बज चुके हैं। और जो पूर्व संध्या पे जो कार्यक्रम रखे गए हैं भजन वगैरह ये, तो उनके लोग आना शुरू हो गए हैं। और ये देखिए सामने टीम आई है पूरी, भोपा जी वगैरह। और जो देवनारायण भगवान जोधपुरिया के मंदिर में जो भोपा जी रहते हैं तो वो भी यहाँ आएंगे और कमल का फूल बनाएंगे। तो अभी सभी धीरे धीरे आना शुरू हो गए हैं।
तो दोस्तों पूरे शहीद हुए थे, उनका एक पोस्टर में सबकी फ़ोटो लगा के यहाँ शहीद स्थल के बाहर लगाया है, ये देख सकते हैं आप। और गुर्जर शहीद दिवस मेला, मैंने आपको बोला ही था कि इस बार गुर्जर शहीद दिवस मेला मनाया जा रहा है, क्योंकि हर बार जो रहता है वो गुर्जर शहीद दिवस ही रहता है। इस बार मेले का आयोजन है क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग इस बार आने वाले हैं। तो ये है, तो आप भी आइए और गुर्जर भाइयों को श्रद्धांजलि अर्पित कीजिए। ऐसा समय, ऐसा कार्यक्रम बार बार नहीं होते हैं, तो इस बार आप आना ना चूके और अधिक से अधिक संख्या में आइए और इस कार्यक्रम की शोभा बढ़ाइए। तो बारिश रुक चुकी है, मौसम शानदार हो चुका है और ये देखिए क्या शानदार हवा चल रही है, क्या नाइट व्यू है, शानदार ज़बरदस्त। ये सारी व्यवस्था आज नाइट की है, क्योंकि जो अभी पूर्व संध्या पे जो भजन वगैरह होंगे उसके लिए। ये देखिए आप, शानदार एक नंबर व्यवस्था है। आप तो आना ना भूलना कल। राम राम। तो दोस्तों अभी हमारे चैनल को आप जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि कल शहीद दिवस का जो मेला लगने वाला है हम आपको पूरा लाइव दिखाएंगे और आपसे मिलते हैं फिर कल सीधा शहीद दिवस पे।